जय हिंद साथियों, देखिए आपको पता होगा कि पटना हाईकोर्ट ने बिहार में जो 65% आरक्षण दिया था इसे समाप्त कर दिया है। यानी बिहार सरकार का जो निर्णय लिया था 65% आरक्षण देने का, इसे समाप्त कर दिया है। आप लोग न्यूज़ में देखते होंगे कि कोई इसे 75% आरक्षण की बात करता है और कोई कहता है कि 65% आरक्षण को समाप्त किया है। क्या मामला है पूरे चलिए देखते हैं कि आखिर पटना हाईकोर्ट ने 65% आरक्षण को क्यों समाप्त किया। ठीक है, देखिए पहले ये देख लीजिए कि इसका आरक्षण का प्रावधान कहाँ किया गया है। तो देखिए अनुच्छेद 15 के 4 में, अनुच्छेद 15 के 4 में शैक्षणिक संस्थाओं में SC ST तथा सामाजिक रूप से पिछड़े वर्ग के आरक्षण का प्रावधान किया गया है। और आपका अनुच्छेद 16 के 4 में लोक नियोजन यानी सरकारी नौकरी में आरक्षण का प्रावधान करता है। अब देखिए आरक्षण क्यों देते हैं, इसमें पूरे आपको दिया गया है, कहा गया है कि आरक्षण समाज के उन पिछड़े वर्गों के लोगों को दिया जाएगा जिनका राज्य के नौकरी में उचित प्रतिनिधित्व नहीं है। यानी राज्य की नौकरी में उसका उचित प्रतिनिधित्व नहीं है तो उन लोगों को आरक्षण दिया जाएगा। तो बिहार सरकार ने जाति आधारित गणना करवाए थे, उसी आधार पर आरक्षण को बढ़ाया था। ठीक है, तो इस आरक्षण प्रावधान को पटना हाईकोर्ट ने यानी समाप्त कर दिया, यानी इसे रद्द कर दिया है। पहले चलिए देख लेते हैं कि कितने परसेंट आरक्षण बढ़ाया था। देखिए बिहार सरकार ने यानी पहले EBC को पहले था 18% आरक्षण, तो इसे बढ़ाकर कर दिया कितना, 25% आरक्षण कर दिया था। OBC का आरक्षण दिया था 12% बिहार पहले, और इसे बढ़ाकर कर दिया था 18%। और SC को 16% आरक्षण था, बढ़ाकर 20% कर दिया था। और ST को 1% आरक्षण पहले था, लेकिन इसे बिहार सरकार ने बढ़ाकर 2% कर दिया था। यानी टोटल मिलाकर आपका हो जाता है यहाँ पर 65%। तो इसी आरक्षण व्यवस्था को यानी पटना हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया, यानी ये पहले के अनुसार ही आरक्षण व्यवस्था अब बिहार में रहेगा। अब रद्द क्यों किया ये भी देख लेते हैं। देखिए आपको पता होगा कि इंदिरा साहनी, देखिए इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ में 1992 में मामले में एक सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया था, इसी आधार पर इसको रद्द किया है। और इसमें कहा गया था आपका इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ में कि जाति के आधार पर आरक्षण दिया जाएगा, ये बिल्कुल सही है। सेकेंड आपका कहा था कि आरक्षण की अधिकतम सीमा 49.5% होगी, इसी को हम लोग कहते हैं 50%। ठीक है, लेकिन 50% नहीं कहा गया है, इसमें करेक्ट देखा जाए तो 49.5% आरक्षण की अधिकतम सीमा बताई गई थी। यानी सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ में 1992 में यह निर्णय दिया था कि आरक्षण की अधिकतम सीमा 49.5% होगी, जिसमें OBC को अधिकतम 17%, SC 15% और ST को 7.5% आरक्षण मिलेगी। ये मैक्सिमम है। इसी आधार पर पटना हाई कोर्ट ने बिहार के जो 65% आरक्षण व्यवस्था था इसे रद्द कर दिया गया है। इसे हो सकता है बिहार सरकार सुप्रीम कोर्ट जाएंगे ही सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट जो निर्णय देंगे वो आपका अंतिम हो जाएंगे, ठीक है। और देखिए इसमें क्या कहा था इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ में, इसमें तो ये आपका हो गया कि 49.5% आरक्षण की मैक्सिमम सीमा होगी। और कहा था कि पदोन्नति में आरक्षण विधि मान्य नहीं होगा, यानी पदोन्नति में आरक्षण नहीं दिए जाएंगे, जैसे प्रमोशन बोलते हैं, प्रमोशन भी आरक्षण नहीं दिए जाएंगे। इसमें कहा था इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ में, लेकिन बाद में इसे दिया गया था। बाद में आप देख सकते हैं कि बाद में 77वें संविधान संशोधन के तहत 1995 में अनुच्छेद 14 के 4 में SC ST के लिए SC ST के लिए आपका यानी पदोन्नति में आरक्षण दिया गया था, ठीक है। ये चीज़ ध्यान लीजिए। और देखिए इसमें एक चीज़ और कहा था आपका इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ में कि पिछड़े वर्गों के लिए यानी OBC के लिए आरक्षण के लिए क्रीमी लेयर का आधार पर वर्गीकृत किया जाएगा। देखिए क्रीमी लेयर होता है आपका अभी वर्तमान में 8 लाख है। यदि आपका इनकम 8 लाख है या उससे ऊपर है तो आप क्रीमी लेयर में आते हैं, आपको आरक्षण नहीं मिलेंगे। जिसका 8 लाख से कम है वो आते हैं नॉन क्रीमी लेयर में, तो उसके OBC में आरक्षण मिलते हैं, ठीक है। तो ये आपका इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ राज्य में भी ये कहा था। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, 2017 में आपका क्रीमी लेयर का जो पहले 6 लाख था उसे बढ़ाकर 8 लाख कर दिया है, ठीक है। जिसका इनकम सालाना 8 लाख से अधिक है वो क्रीमी लेयर में आएंगे, उसे आरक्षण नहीं मिलेगा, ठीक है। और ये OBC में किया गया है, ठीक है। तो इसी आधार पर इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ राज्य मामले में ही यानी सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय था, इसी आधार पर पटना हाई कोर्ट ने यानी 65% आरक्षण को समाप्त कर दिया। तो ये कुछ इतिहास है आपका यानी आरक्षण का, उसे आपको ध्यान रखना जरूरी है। और एक चीज़ और ध्यान रखिए कि 1990 में मंडल आयोग की सिफारिश पर OBC को 27% आरक्षण प्रदान किया था, ठीक है। उसके बाद आपका ये इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ मामले आए थे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आरक्षण की अधिकतम सीमा 49.5% से अधिक नहीं होगी, ठीक है। अब कहेंगे कि इसमें क्यों कोई कहता है कि 75% आरक्षण को समाप्त किया है। देखिए आपको पता होगा कि 10% आरक्षण EWS को दिया गया था, यानी जनरल कैटेगरी में आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग को, 10% आरक्षण दिया गया था। तो लेकिन इस आरक्षण को कोई इस 65% में जोड़कर बोल दिया था आपको 75%, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर कह दिया है कि ये 10% आरक्षण अलग है और ये जो आपका 50% आरक्षण बता रहे हैं वो आपका अलग है।
जो 50% आरक्षण है वो आपका शैक्षणिक आधार पर है, ठीक है, शैक्षणिक आधार पर है, जबकि ये आपका जो 10% आरक्षण है वो आपका आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट का है कि दोनों आरक्षण अलग है, इसलिए हम इस 10% को इस 65% जो अभी बिहार सरकार किया था उसमें हम नहीं ऐड करेंगे, ठीक है, उसको 75% नहीं कहेंगे, 65% ही कहेंगे, जिसे यानी patna high court ने रद्द कर दिया है, ठीक है। तो एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ये जो आपका 10% दिया था जनरल कैटेगरी में आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग को, वो आपका 103वां संविधान संशोधन के तहत 2019 में प्रदान किया था। और इसको सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कहा है कि ये आपका 50% आरक्षण से अलग है, क्योंकि 50% आरक्षण आपका शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए है, जबकि ये आपका आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए दिया गया आरक्षण है, इसीलिए दोनों आरक्षण आपका अलग है, ठीक है। तो यही मामला था, यही इसी के कारण से patna high court ने बिहार के 65% आरक्षण वाले व्यवस्था को समाप्त कर दिया, समाप्त नहीं रद्द कर दिया, ठीक है, इन्हें असंवैधानिक इसे घोषित कर दिया है। अब यह मामला बिहार सरकार लेकर उसे जाएंगे सुप्रीम कोर्ट, यदि सुप्रीम कोर्ट इस पर जो फैसला करेगा वही अंतिम होगा, ठीक है। तो इसे आप ध्यान रखिएगा, ये थोड़ा इसका इतिहास है, आरक्षण व्यवस्था का ये इतिहास है, इसे आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये पीडीएफ आपको मिल जाएंगे, ठीक है, आपको हम टेलीग्राम पर भी ये पीडीएफ दे देंगे, ऐसे आपको ग्रुप में तो मिल ही जाएगा, ठीक है। इसे याद रखना ज़रूरी है क्योंकि आप अभी ये चर्चित टॉपिक है तो आपके एग्जाम में यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। आरक्षण के व्यवस्था को लेकर पूछा जा सकता है, या इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ के जो मामला है इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपका इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखिएगा। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद।